बड़वानी में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया आजादी का अमृत महोत्सव। प्रभारी मंत्री सहित पशुपालन मंत्री दोनों सांसदों के साथ प्रशासन भी झूमा। आजादी की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ पर आज पुलिस परेड ग्राउंड पर प्रभारी मंत्री हरदीप सिंह डांग ने सलामी लेते हुए झंडा वंदन किया, जिसके बाद स्कूली छात्राओं के द्वारा नृत्य की मनमोहक प्रस्तुति दी गई, जिनके नृत्य देखकर प्रभारी मंत्री हरदीप सिंह भी खुद को रोक नहीं पाए और पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल सहित राज्यसभा सांसद व लोकसभा सांसद सहित भाजपा जिलाध्यक्ष व प्रशासनिक टीम भी छात्राओं के साथ जमकर थिरकते नजर आई। इस दौरान प्रभारी मंत्री ने आज के दिन को गौरव का दिन बताते हुए कहा, आज देश सहित प्रदेश आगे बढ़ रहा है, चाहे बात शिक्षा की हो या स्वास्थ्य की, नल जल योजना हो या कृषि, हर क्षेत्र में देश व प्रदेश विकास की ओर अग्रसर है। उन्होंने कारम डैम को लेकर कहा कि फिलहाल वहां स्थिति नियंत्रण में है, सीएम खुद इस घटनाक्रम को लेकर मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
आज यहाँ पर बहुत ही खुशी का दिन है कि पूरा भारतवर्ष माननीय नरेंद्र जी मोदी जी के नेतृत्व में अमृत महोत्सव जो पचहत्तर वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और जिस प्रकार से मोदी जी के नेतृत्व में पूरा भारतवर्ष मध्य प्रदेश शिवराज सिंह जी चौहान साहब के नेतृत्व में जो आगे बढ़ रहा है और जो लगातार मध्य प्रदेश में चाहे वो ऊर्जा के क्षेत्र में हो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में या नल जल योजना के बारे में जो प्रत्येक गाँव तक पानी पहुँचे और सिंचाई योजना में जो तरक्की करी है, मेरा मानना है पूरा भारतवर्ष के साथ पूरा मध्य प्रदेश भी जो आगे बढ़ रहा है, ये अपना आप में गौरव का दिन है। और मैं आज सभी के माध्यम से सभी देशवासियों को बधाई देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ और उनको नमन करता हूँ जिनके त्याग, तपस्या और बलिदान से हम यहाँ पर पहुँचे हैं। आपके माध्यम से सभी देशवासियों को बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं।
भारत माता की जय।
जय।
करम डैम की स्थिति क्या है अभी?
अभी नॉर्मल है, स्थिति नियंत्रण में है। मुख्यमंत्री जी पूरी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, हमारे वहाँ पर मंत्रीगण लगे हुए हैं और लगातार अभी जो स्थिति है नॉर्मल है।
स्वतंत्रता दिवस को सेंधवा शहर में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया, जहां सेंधवा के प्राचीन किले की प्राचीर पर सेंधवा विधायक द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। मुख्यमंत्री का संदेश पढ़कर सुनाया गया। इसी के साथ सेंधवा मंडी प्रांगण में जनपद पंचायत की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रीय ध्वज फहराने के पश्चात रंगारंग कार्यक्रमों की प्रस्तुति दी गई। स्वतंत्रता दिवस को अमृत महोत्सव के रूप में मनाते हुए सेंधवा शहर में विभिन्न तरह के आयोजन किए गए। शहर का मुख्य आयोजन सेंधवा शहर के प्राचीन किले की प्राचीर पर राष्ट्र ध्वज फहराकर किया गया। इसके साथ ही विधायक ग्यारसी लाल रावत द्वारा मुख्यमंत्री का संदेश का वाचन कर सुनाया गया। स्कूली बच्चों में स्वतंत्रता दिवस को लेकर काफी उत्साह देखने को मिला। इसी के साथ ही सेंधवा मंडी प्रांगण में जनपद पंचायत की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रीय ध्वज फहराने के पश्चात रंगारंग कार्यक्रम की प्रस्तुति दी गई। इसी के साथ ही सेंधवा ग्रामीण व शहर थाने पर भी राष्ट्रीय ध्वज फहराकर तिरंगे को सलामी दी गई। सेंधवा नगरपालिका में नगरपालिका अध्यक्ष बसंती बाद यादव द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराकर तिरंगे को सलामी दी गई। इसी के साथ ही शहर में विभिन्न स्थानों पर आजादी के अमृत महोत्सव को मनाते हुए विभिन्न तरह के कार्यक्रमों का आयोजन किया गया।
आजादी के 75 वर्ष पूर्ण होने पर मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले इंदौर शहर में भव्य तैयारियां की गई। हर जगह सिर्फ और सिर्फ तिरंगा लहराया जा रहा है, जिसके चलते 15 अगस्त के लिए हर जगह समारोह का आयोजन किया गया है। वहीं इस अवसर पर आरएपीटीसी ग्राउंड महेश गार्डलाइन परिसर में आयोजित मुख्य समारोह में इंदौर जिले के प्रभारी तथा प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ध्वजारोहण किए और परेड की सलामी ली। वहीं समारोह में विभिन्न विभागों के दल ने परेड में हिस्सा लिया, जिसमें traffic, BSF, RAPTC, first battalion, पंद्रहवीं बटालियन, होमगार्ड, जिला पुलिस बल के महिला और पुरुष बल, एनसीसी, स्काउट, रेड क्रॉस दल प्रमुख रूप से रहे। साथ ही स्कूल के छात्र छात्राओं ने समारोह में सांस्कृतिक प्रस्तुतियां भी दी। समारोह में वर्ष भर के दौरान उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारी कर्मचारियों को पुरस्कृत भी किया जाएगा। वहीं नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि अमृत वर्ष 15 अगस्त ऊर्जा और उत्साह का और प्रधानमंत्री का आह्वान और आजादी के बाद पहली बार हर घर तिरंगा अभियान, ये दूरदृष्टि सोच है, देश को आगे ले जाएगी। आज का दिन उन शहीदों को नमन करने का दिन है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को नमन करने का दिन है और आज उनके चरणों में हम नमन करते हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मंत्र है, एक भारत संयुक्त भारत, सबका साथ सबका विकास। उस मंत्र को लेकर हमें इस देश को आगे ले जाना है। खरगोन में आजादी के अमृत महोत्सव पर आयोजित स्वतंत्रता दिवस के मुख्य समारोह में कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम ने स्थानीय डीआरपी लाइन में ध्वजारोहण कर परेड की सलामी ली। आजादी के अमृत महोत्सव को लेकर स्कूली बच्चों सहित लोगों में काफी उत्साह दिखा। मुख्य समारोह में स्कूली बच्चों ने देश को समर्पित मनमोहक प्रस्तुतियां दी। इस अवसर पर तिरंगे को लेकर बच्चों की प्रस्तुति आकर्षण का केंद्र रही। इस दौरान मुख्य अतिथि कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम ने उत्कृष्ट कार्य करने वाले कर्मचारियों, अधिकारियों और समाज सेवियों को स्वतंत्रता दिवस के मंच से सम्मानित किया। आजादी के 75 वर्ष पूर्ण होने की इस पावन बेला पर स्वतंत्रता दिवस पर निवाली तहसील के ग्राम गवाड़ी के हायर सेकेंडरी स्कूल में पर्व धूमधाम से मनाया गया। आयोजन में बच्चों ने जय हिंद, वंदे मातरम जैसे देशभक्ति के गीतों पर नृत्य किया, जिसमें देशभक्ति का जुनून देखकर वहां मौजूद हर कोई उत्साहित नजर आया। आयोजन में स्कूली छात्र छात्राओं द्वारा रंगारंग कार्यक्रमों की प्रस्तुति दी गई। यहां कई छात्रों द्वारा देशभक्ति के गीत गाकर समा बांधा। वहीं कुछ छात्रों द्वारा शानदार नृत्य की प्रस्तुति देकर सबका मन मोह लिया। नृत्य में सद्दाम मंसूरी, कनिशा, शिफा, महक ने देशभक्ति के गीतों पर नृत्य किया, जिनकी काफी सराहना की गई।